हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Ekta's lazeez food में। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और हमारे वीडियोस का भरपूर आनंद ले रहे होंगे। तो दोस्तों, हम फिर वापस आ चुके हैं एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो के साथ, जहां हम बनाने जा रहे हैं बिना लहसुन और प्याज के बहुत ही स्वादिष्ट बेसन की ऐसी सब्जी जिसे खाकर आप अपनी उंगलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बिना कोई समय बर्बाद किए। तो दोस्तों, सब्जी बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला, एक चम्मच गरम मसाला, नमक स्वाद अनुसार और थोड़े से खड़े मसाले। साथ ही लेंगे एक कटोरी बेसन, एक कटोरी दही, दो मीडियम साइज़ कटे हुए टमाटर और अदरक, दो हरी मिर्च और काजू। काजू बिल्कुल ऑप्शनल है। तो चलिए दोस्तों, बनाना शुरू करते हैं। सब तो दोस्तों, सबसे पहले बेसन को एक पतीले में डाल लेंगे और अब हम उसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और आधे आधे चम्मच वो सभी मसाले जो हमने तैयार किए थे। आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च और आधी चम्मच सब्जी मसाला। और अब हम इसमें पानी डाल के अच्छे से इनका एक डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, डो जो है बन चुका है और अब हम इसमें थोड़ा सा तेल या फिर घी, रिफाइंड आप जो भी खाते हैं, जिस चीज़ का भी इस्तेमाल करते हैं, वो इसमें डाल के अच्छे से इनको गूँथ लेंगे, जिससे ये जो है नरम रहे, मुलायम रहे और सॉफ्ट रहे। तो चलिए दोस्तों, अब इसको पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देते हैं और अब हम साइड में मसाले पीस लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिक्सी में डाल लेते हैं काजू, मिर्च और अदरक और इनका अच्छे से एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, काजू, अदरक और मिर्च का पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम बाकी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हम दही को एक कटोरी में डाल रहे हैं और इसमें वो बचे हुए मसाले भी डाल देंगे। तो चलिए दोस्तों, सभी मसाले दही में डाल देते हैं। यहाँ हम डाल रहे हैं नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, सब्जी मसाला और गरम मसाला। दोस्तों, खड़े मसाले अभी नहीं डालेंगे। खड़े मसालों का प्रयोग हम सब्जी बनाते समय करेंगे। और अभी इन सभी मसालों को अच्छे से दही में फेंट लेते हैं, अच्छे से मिला देते हैं। तो दोस्तों, दही को फेंटने के बाद दही को साइड में रख देते हैं और पाँच मिनट हो चुके हैं और अब हम इन बेसन के जो हैं छोटे-छोटे गट्टे तैयार करेंगे। लेकिन उससे पहले हम इस पर थोड़ा सा तेल डाल के इसको अच्छे से और गूँथ लेंगे, जिससे गट्टे जो हैं बड़े ही आसानी से बन जाए। तो दोस्तों, अब थोड़ा-थोड़ा बेसन लेके हाथों की मदद से इसको जो है छोटा-छोटा पाइप का शेप दे देंगे और इसी तरह से सारे बेसन के हम गट्टे तैयार कर लेंगे।
ये देखिए, हमने यहाँ पे सभी बेसनों के गट्टे बना के तैयार कर लिए हैं और अब हम इनको जो है पानी में उबालेंगे। तो सबसे पहले कढ़ाई को गैस पर चढ़ा देते हैं और गैस को कर लेते हैं ऑन। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और पानी में उबाल आने देंगे। दोस्तों, जब पानी में अच्छे से उबाल आ जाए तब हम इनमें एक एक करके सभी गट्टों को डाल देंगे और गट्टों को पानी में डालने के बाद हम इन्हें दो से तीन मिनट के लिए ढक के मीडियम फ्लेम पे उबाल आने देंगे। दोस्तों, दो मिनट हो चुके हैं, चलिए गट्टों को चेक करते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये इस तरह से दिख रहे हैं और ये अभी जो है हार्ड है, ये अभी उतने सॉफ्ट नहीं हुए हैं। तो अभी इनको एक मिनट और ढक के पका लेंगे। देखिए दोस्तों, अब ये पानी में ऊपर आ चुके हैं फूल के, तो इसका मतलब ये उबल चुके हैं। तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। दोस्तों, ये जो बचा हुआ पानी है हम इसको फेंकेंगे नहीं, हम इसका इस्तेमाल आगे सब्जी बनाने में ही करेंगे। तो चलिए दोस्तों, पानी को कढ़ाई से निकाल लेते हैं और कढ़ाई को फिर से चढ़ा देते हैं और कढ़ाई में डाल देते हैं थोड़ा सा तेल। दोस्तों, जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे जीरा और बाकी के खड़े मसाले और इनको सुनहरा होने तक भून लेंगे और साथ ही इसमें डाल देंगे पिसा हुआ अदरक, मिर्च और काजू का पेस्ट। पेस्ट डालने के बाद इनको भी अच्छे से भून लेंगे और फिर डालेंगे इसमें कटी हुई टमाटर। दोस्तों, टमाटर डालने के बाद इसको एक मिनट ढक के अच्छे से भुनने देंगे और एक मिनट बाद हम इसमें अच्छे से इन्हें मिलाकर दही डाल देंगे जो हमने मसाले मिलाकर रखे हुए थे। दोस्तों, ये डालने के बाद आपको कुछ एक्स्ट्रा मसाले नहीं डालने पड़ेंगे इसमें, क्योंकि इसमें नमक मिर्च सब डले हुए हैं पहले से ही। तो चलिए दोस्तों, इन सभी को अच्छे से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद इसमें मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर ढक के पका लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, थोड़ी देर बाद मसालों ने इस तरह से तेल छोड़ दिया है और इनको अच्छे से मिलाते रहेंगे और थोड़ी देर और पकने देंगे। ये देखिए दोस्तों, मसाले किस तरह से तेल छोड़ते ही जा रहे हैं। तो अब ये जो मसाले हैं बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और अब आप इसमें जो है गट्टों को डाल सकते हैं। तो चलिए अब हम इनमें गट्टे डाल देते हैं।
दोस्तों, सभी गट्टे डालने के बाद इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसमें जो हमने उबला हुआ पानी रखा था वो डाल देंगे और आपको अगर एक्स्ट्रा पानी भी डालना है तो आप वो भी डाल सकते हैं। आपको अपनी ग्रेवी जितनी थिक रखनी है आप उसके अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ पे सभी उबला हुआ पानी डाल दिया है और अब इन सभी को अच्छे से मिला के ढक के इनमें उबाल आने तक पका लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे।
ये देखिए दोस्तों, सब्ज़ी में बड़े ही अच्छे से उबाल आ चुकी है। तो चलिए अब इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देते हैं और गैस को कर देते हैं ऑफ़ और सब्ज़ी को अच्छे से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद इनको गर्मा गर्म कर लेते हैं सर्व। तो दोस्तों, आप इस गट्टे की सब्ज़ी को पराठे, रोटी, पूड़ी, चावल, जीरा राइस किसी के भी साथ खा सकते हैं, ये सबके साथ जाएगा।
चलिए दोस्तों, अब वक्त है इनको परोसने का, तो चलिए गर्मा गर्म परोस लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, सब्ज़ी कितनी सुंदर लग रही है दिखने में और खाने में तो ये और भी सुंदर लगने वाली है। तो दोस्तों, हमने इस बेसन के गट्टे की सब्ज़ी के साथ बिल्कुल प्लेन पराठा बनाया है और हमने ये डिनर के टाइम पे बनाया है। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारे आज के बिना लहसुन प्याज की बेसन की सब्ज़ी बनके तैयार है। और अगर आप सभी को हमारी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिना लहसुन प्याज के सब्ज़ी खाते हैं या नहीं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन भी दबा दें जिससे आप सभी को हमारे चैनल के सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप हमारे वीडियोस का भरपूर आनंद ले सकें। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे आप सबसे जल्द ही एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.